Hello everyone, welcome to webinar. आज का जो सब्जेक्ट है बड़ा इंटरेस्टिंग है। My dear students and parents, बने रहिएगा क्योंकि हम काफ़ी कुछ जानने वाले हैं डिग्री कोर्सेज के बारे में, डिप्लोमा कोर्सेज के बारे में, सर्टिफिकेशन कोर्सेज के बारे में। आफ्टर 12th commerce में कितनी सारी अपॉर्चुनिटीज़ है और हम किस किस अपॉर्चुनिटीज़ में क्या क्या कर सकते हैं। There are number of courses, number of certificate courses, number of diploma courses, banking, finance, taxation, cost management, अलग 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 अलग। यहाँ पे क्या होता है, मुझे डिसाइड करना है कि मुझे कौन सा सब्जेक्ट लेना है। तो मैं ये कहना चाहूँगा आपको, आप अपने इंटरेस्ट को जानिएगा। इंटरेस्ट के साथ मैं आपको थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का हिंट देते जाऊंगा कि इसका इंटरेस्ट इसके साथ है, इसका इंटरेस्ट इसके साथ है। अपने इंटरेस्ट को अपनी लाइफ बनाना है, अपने इंटरेस्ट के साथ जीना है, राइट है। किसी के बोलने पे कोर्स सिलेक्ट नहीं करना है, मेरे बोलने पे सिलेक्ट नहीं करना है, आपको अपने हिसाब से, अपने, अपने इंटरेस्ट के हिसाब से उसको चूज करना है। Let's see मैं कैसे डिसाइड करूंगा कि मैं, मुझे कौन सा सिलेक्ट, कोर्स सिलेक्ट करना है। क्या परसेंटेज के हिसाब से करूंगा? नहीं, हर एक सब्जेक्ट, हर एक कोर्स यूनिक होता है, हर एक फील्ड यूनिक होती है, जैसे हर एक बच्चा यूनिक होता है। हर एक के अंदर कुछ ना कुछ अच्छी बातें होती हैं, कुछ निगेटिव पॉइंट होते हैं। तो वैसे ही हर एक कोर्स की वैल्यू होती है। हर एक कोर्स, हर एक डिग्री, डिप्लोमा, सर्टिफिकेट आपको कुछ ना कुछ देके जाता है। तो ये चीज आपको सिलेक्ट करनी है कि किस बेसिस पे। हमें कोर्सेज परसेंटेज के बेसिस पे सिलेक्ट नहीं करने हैं कि लाइक मेरा 99 आया तो मैं सी एस सी एस कर लूं, उससे कम आया तो और कुछ करूं, नहीं, नेवर। हमें जानना है मेरा एरिया ऑफ इंटरेस्ट, कि मुझे कौन सा एरिया ऑफ इंटरेस्ट अच्छा लगता है, उसके हिसाब से मैं कोर्स को सिलेक्ट करूं, राइट। आगे देखते हैं डायरेक्शन। ये डायरेक्शन क्या है, क्या होता है। अभी मैं सर टेंथ में था, फिर मैं 12th में आया, मेरे फ्रेंड्स चेंज हुए, अब मैं बैचलर डिग्री करने जा रहा हूं। लाइक अब मैं डिग्री कॉलेज के लेवल पे पहली बार डिग्री कॉलेज में आ, कदम रखूंगा। 12th के बाद एक नया, एक नया ही अवतार होता है कि हम हमारे दोस्तों को बनाते हैं, नए फ्रेंड्स मिलते हैं, नया ग्रुप बनता है। उसी हिसाब से मेरा डायरेक्शन क्या होना चाहिए, क्या मैं, मेरे जो फ्रेंड्स में जो, जो कर रहे हैं मुझे भी वो करना चाहिए? नहीं। या मेरे पेरेंट्स जो बोल रहे हैं मुझे वो करना चाहिए? नहीं। ब्रदर सिस्टर नहीं। क्या होता है, हर एक अपनी अपनी फील्ड का आपको ओपिनियन देता है कि मेरा ओपिनियन ये है कि ये कर ले, ये कर ले, ये कर ले। नहीं, मुझे राइट डायरेक्शन चुनने के लिए मुझे खुद को समझना जरूरी है कि मेरा डायरेक्शन क्या है, मेरा इंटरेस्ट क्या है, उसी हिसाब से मैं आगे बढ़ूंगा। अगर डायरेक्शन सही होगा तो मैं सही दिशा में जाऊंगा, अगर डायरेक्शन गलत हुआ तो वे बहुत सारे हैं, आप कहीं पे भी पहुंच सकते हैं। क्या होता है, जैसे कुछ लोग टेंथ के बाद जो जो उसमें आईआईटी कर लेते हैं, मैथ्स कर लेते हैं, फिर वो ड्रॉप आउट करके फिर दूसरे उस पर आते हैं, कॉमर्स पे आते हैं, साइंस में आते हैं, अलग अलग स्विच कर सकते हैं, कर, करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि उनको सही डायरेक्शन नहीं मिला होता। तो यहां पे हमें सही डायरेक्शन को चूज करना है कि मेरा राइट डायरेक्शन क्या है। डायरेक्शन को समझने के लिए मुझे मेरी यूनिक स्ट्रेंथ को समझना पड़ेगा। ये यूनिक स्ट्रेंथ क्या होती है? आप में, मुझ में, सभी में एक स्ट्रेंथ होती है।
इसको इस तरीके से जानेंगे। एक पेड़ में आम के फल लगे हुए, तो क्या सबके सब फ्रूट एक जैसा स्वाद देंगे? नहीं, सबका टेस्ट अलग होगा। आप सब, मेरी आपकी सबकी अलग अलग स्ट्रेंथ है, तो हमें उस स्ट्रेंथ को देखना है कि मेरी स्ट्रेंथ क्या है, मैं अपनी स्ट्रेंथ के हिसाब से काम करूंगा। जैसे अगर मैं बुलेट का और एक बाइक का कंपेयर करूंगा, कंपटीशन लगाऊंगा, तो दोनों का कंपटीशन अलग है। अगर मैं ये बोलूं कि एक जिम में मैं गया हूं और एक बॉडी बिल्डर पहले से जिम कर, कंटिन्यू कर रहा है और मैं अभी आके ऐड करता हूं, तो क्या मैं उसके कंपटीशन को कॉम्पीट कर सकता हूं? नहीं, तुरंत तो नहीं कर सकता, लेकिन it will take time. कहने का मतलब है अगर मेरी स्ट्रेंथ मुझे पता चल जाए या मैं अपनी वीकनेस को अपनी स्ट्रेंथ बना लूं, सबके अंदर कुछ ना कुछ स्ट्रेंथ होती है, कुछ ना कुछ वीकनेस होती है, तो अपनी वीकनेस को ढूंढो, वीकनेस को पॉजिटिव में कन्वर्ट करो, अपनी स्ट्रेंथ बना लो, फिर आपको पीछे कोई नहीं छोड़ सकता, आप लोगों से आगे बढ़ जाएंगे। देखिए, अगर आप एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हैं तो आपको ये वीडियो देखने की जरूरत ही नहीं है, आपको पता है आपको क्या करना है। लेकिन अगर आप एवरेज हैं, आपको कंफ्यूजन है, तो आप ये समझिए कि आपको अपनी स्ट्रेंथ को जानना जरूरी है। स्ट्रेंथ हमारे अंदर छुपी हुई होती है, स्ट्रेंथ को हमें ढूंढना है। अगर एक माँ के दो बच्चे ट्विंस हैं, एक ही समय हुए हैं, तो दोनों का दिमाग अलग-अलग काम करता है। वैसे ही हम सबका दिमाग, हमारी सबकी स्ट्रेंथ अलग-अलग होती है। हमें अपनी स्ट्रेंथ को पहचानना है, हमें अपनी एनर्जी को पहचानना है कि मैं, मेरे अंदर कितना पावर है, मैं किस लेवल पे पढ़ सकता हूं। लाइक like, जैसे फॉर let's example, मैं नॉर्मल कॉलेज में पढ़ा हूं और एकदम से मैंने हाई फाई उसमें एडमिशन ले लिया, तो मैं वहां पे कोप अप नहीं कर पाऊंगा सर। मुझे मेरी स्ट्रेंथ को पहचानना है, मुझे उस पावर को पहचानना है जो मेरे अंदर छुपी हुई है अपने इंटरेस्ट के साथ। इसके बाद आता है फोकस। हमें जब हम एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट को, कोर्स को सिलेक्ट कर लें, तो हमें उस पे ही टिके रहना है, हमें अलग-अलग नहीं भागना है। आप जितने लोगों से मिलोगे सब अलग-अलग एग्जाम्पल देंगे कि नहीं ये चीज बेकार है, देखो बीकॉम नहीं करना था, बीबीए नहीं करना था, सीए नहीं करना था, वो ये है, ब्ला ब्ला ब्ला, अलग-अलग बोलेंगे। आपको एक चीज पे टिके रहना है कि नहीं मुझे यही करना है। तो सिलेक्ट करने के पहले ये जानना जरूरी कि मेरा इंटरेस्ट किसमें है। जब एक चीज सिलेक्ट कर लें तो उसी पे टिके रहना है, उसी पे आगे बढ़ना है, क्योंकि वही चीज आपको ले जाएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं, कोर्सेज की तरफ चलते हैं। देखिए कौन-कौन से कोर्सेज हैं। अब कुछ ट्रेडिशनल कोर्सेज की बात कर लेते हैं। ट्रेडिशनल कोर्सेज में आता है बीकॉम। अगर आपको अकाउंट्स अच्छा लगता है, टैक्सेशन अच्छा लगता है तो बीकॉम को चूज कर सकते हैं। अगर आपको प्रैक्टिकल सब्जेक्ट में, जैसे आपने इलेवन twelfth कॉमर्स पढ़ा है तो आपको ये समझ में तो आ गया होगा कि अकाउंट्स क्या है, प्रैक्टिकल क्या है, थ्योरी क्या है। तो अगर आपको अकाउंट्स अच्छा है तो आप गो फॉर बीकॉम। अगर आपको मैनेजमेंट में अच्छा लगता है, लोगों के साथ मैनेजमेंट करना, लोगों के साथ लाइक ऑर्गेनाइजेशन में रहना, काम करना, तो आप स्लाइड चेंज होगी, सॉरी, आप बीबीए कर सकते हैं। Then अगर आपको IT subject में खेलने का कंप्यूटर के साथ इंटरेस्ट है, कंप्यूटर में इंटरेस्ट है, तो आप बीसीसीए में जा सकते हैं। आप इकोनॉमिक्स में भी डिग्री कोर्स है, इकोनॉमिक्स ये थोड़े से कम पॉपुलर हैं लेकिन इनकी वैल्यू है। जैसे मैंने बोला हर एक कोर्स की एक यूनिक आइडेंटिटी होती है, वैसे ही हर एक कोर्स की वैल्यू होती है। Then आप लास्ट में मैनेजमेंट के ऊपर एक बीएमएस कोर्स भी है, कम पॉपुलर है लेकिन है, ये कोर्स में भी जा सकते हैं, प्योर मैनेजमेंट, एचआर, मार्केटिंग, ये वाले कोर्स में। तो ये हमारे डिग्री कोर्सेज थे। इसके अलावा और भी बहुत सारे डिग्री कोर्सेज हैं। Let's see, हम लॉ के थ्रू एलएलबी कर सकते हैं, थ्री इयर्स फाइव इयर्स का एलएलबी होता है। Then मैं होटल मैनेजमेंट का कोर्स कर सकता हूँ, अगेन थ्री एंड फाइव इयर्स का होटल मैनेजमेंट होता है। Then मैं मास कम्युनिकेशन का कोर्स कर सकता हूँ। मास कम्युनिकेशन एक बड़ी इंडस्ट्री है, है ना, बिना कम्युनिकेशन के आज हम लोग बिना कम्युनिकेशन के हम रह ही नहीं सकते। तो मास कम्युनिकेशन, जर्नलिज्म हुआ, एडवर्टाइजमेंट हुआ, और बहुत सारे कोर्सेज इसके अंदर आते हैं। Then आप सोशल वर्कर बन सकते हैं, ये भी एक डिग्री कोर्स होता है थ्री इयर्स का, राइट। स्पोर्ट्स के ऊपर भी थ्री इयर्स का डिग्री कोर्स होता है। आप कोच बन सकते हैं, है ना, बड़े बड़े लेवल पे कोच बन सकते हैं। ये सब course, course on depend on course कि आप कौन सा कोर्स सेलेक्ट करते हैं। जैसा मैंने बोला आपका एरिया ऑफ इंटरेस्ट, देखिए लोग क्या होता है सिर्फ ट्रेडिशनल कोर्स के ऊपर भागते हैं, नहीं, आप अपना इंटरेस्ट देखिए, अपनी हॉबी देखिए कि मेरा हॉबी किसमें, मेरा एरिया ऑफ इंटरेस्ट किसमें, उसके हिसाब से आप कोर्स सेलेक्ट कीजिए, राइट। फिर उसके बाद फाइन आर्ट है, आर्ट्स के ऊपर बहुत सारे कोर्स हैं, फाइन आर्ट है, देन डिजाइन आर्ट है, देन uh, ऐसे यानी मल्टीपल कोर्सेज हैं जिसमें आप आर्ट्स के ऊपर कोर्स के ऊपर कर सकते हैं। यस, आगे बढ़ते हैं। Then आइए आपके फेवरेट कोर्स के ऊपर चलते हैं, प्रोफेशनल कोर्सेज। बेसिकली क्या होता है, जैसे 10th pass out होता है तो बहुत अच्छा परसेंटेज आया तो लोग बोलते हैं साइंस कर ले। जैसे ही वो साइंस बोलता है तो क्या दिमाग में आता है, आईआईटी आईआईटी करेगा बच्चा। अच्छा, और कम परसेंटेज आया तो कॉमर्स कर ले, तो कॉमर्स आया तो क्या हो गया, सीए सीएस कर ले। सर जरूरी नहीं है आप सीए सीएस करो, आप अपने आप को इस लायक बनाओ कि आप सीए सीएस के साथ वर्क कर सको। लाइक like, आप में खूबी होनी चाहिए। देखिए ये हर एक प्रोफेशनल फील्ड भारी है, है ना, तो आपको अपनी स्ट्रेंथ जाननी है कि आपके अंदर कितनी स्ट्रेंथ है। मान लीजिए मैं बहुत ही एवरेज स्टूडेंट हूं और मुझे किसी ने हवा भर दिया, पंप भर दिया कि नहीं सीए कोर्स अच्छा है, सीए कर ले, तो आप अपना पैसा बेकार करेंगे। कोर्स सब दमदार है सर, ये जो कोर्स हैं प्रोफेशनल कोर्स सब अपनी वैल्यू रखते हैं। अच्छा, अब आते हैं हम सीए क्या है। सर अगर आपको अकाउंट्स अच्छा लगता है तो आप सीए कर लीजिए, अगर आपका इंटरेस्ट सीए में है तो आप सीए कर लीजिए। अगर आपको ऐसा लगता है कि लॉ आपका सब्जेक्ट है, थ्योरी आपको अच्छी लगती है, तो लॉ के साथ सीएस भी कर सकते हैं आप, राइट है। Then अगर आपको कॉस्ट एंड मैनेजमेंट को कॉस्टिंग में जाना है तो आईसीडब्ल्यू सीए में कराता है, इंटरनेशनल, इंटरनेशनल लेवल पे भी एक सीए में होता है। Then सबसे इंटरेस्टिंग, अगर आपको फाइनेंस में अच्छा लगता है तो इंटरनेशनल लेवल पे जाने वाला सब्जेक्ट है अपना सीएफए, जबरदस्त कोर्स।
डिटेल के लिए आपको नेट पे सर्च करना पड़ेगा या मुझसे कॉल करके क्लियर करना पड़ेगा, मैं इसके बारे में डिटेल आपको स्टडी दूंगा। हमारे पास समय कम है, हम हर एक टॉपिक के ऊपर डिटेल स्टडी नहीं कर सकते। मैं आपको हल्का हल्का हिंट दे दे रहा हूं कि किससे क्या सब्जेक्ट का इंटरेस्ट आ सकता है, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रोफेशनल कोर्स के बाद आता है मल्टीपल कोर्सेज और भी हैं, जैसे बीएससी, एनएससी के ऊपर मैं सर्टिफिकेट कोर्स कर सकता हूं, कैपिटल मार्केट के ऊपर कर सकता हूं, सी एफ, सी एफ पी कर सकता हूं। ऐसे बहुत सारे मल्टीपल कोर्स हैं जिसके ऊपर मैं सर्टिफिकेट कोर्स, सॉरी सर्टिफिकेट के साथ प्रोफेशनल कोर्स कर सकता हूं। आइए अब चलते हैं हम डिप्लोमा कोर्सेज में। ये बड़ा इंटरेस्टिंग है सर। मान लीजिए मुझे बीकॉम, बीबीए, बीसीसीए नहीं करना है, मुझे कुछ हटके करना है, तो there are number of and number of diploma courses जिसमें मैंने कुछ uh, जो बहुत ज़्यादा कॉमन है, बहुत ज़्यादा ईजिली अवेलेबल होते हैं इंस्टीट्यूट में, कॉलेजेस में, वो कोर्सेज मैंने लिस्ट बनाई है। जैसे योगा के ऊपर, बैंकिंग के ऊपर, फाइनेंस के ऊपर, इंडस्ट्री के ऊपर, डिजाइनिंग के ऊपर, इंटीरियर के ऊपर, होटल मैनेजमेंट के ऊपर, रिटेल मैनेजमेंट के ऊपर आप मल्टीपल कोर्स कर सकते हैं अपने एरिया ऑफ इंटरेस्ट के। देखिए हर बात जुड़ी है इंटरेस्ट के साथ कि मेरा इंटरेस्ट क्या है। अच्छा, ये तो डिप्लोमा था, डिप्लोमा के बाद और भी है सर्टिफिकेट कोर्स सर। अलग अलग इंस्टीट्यूट, अलग अलग कॉलेज सर्टिफिकेट कोर्स कराता है। ये सर्टिफिकेट कोर्स सिक्स मंथ्स के होते हैं, वन मंथ, वन ईयर के होते हैं, टू मंथ, टू ईयर्स के होते हैं, डिपेंड ऑन कोर्स, कोर्स के हिसाब से ये सर्टिफिकेट कोर्स होते हैं। There are N number of, जैसे अकाउंटिंग या टैक्सेशन के ऊपर ले सकते हैं, टैली के ऊपर ले सकते हैं, बिजनेस एंड डिजिटल मार्केटिंग सबसे ज़्यादा चल रहा है। डिजिटल मार्केटिंग आज ऐसा है कि लोगों की नीड है। बैंकिंग के ऊपर हुआ, इवेंट मैनेजमेंट हुआ, रेडियो जॉकी हुआ, रिपेयरिंग हुआ, मल्टीपल लैंग्वेजेस सीख सकते हैं आप। ये सर ये क्या है, ये सर्टिफिकेशन कोर्स मैं क्यों बता रहा हूं? देखिए आज के युग में, जैसे आज कोरोना चल रहा है, अगर मैं, मैं सिर्फ बीकॉम, बीबीए, बीसीसीए करके सर्वाइव नहीं कर सकता। अगर मेरे पास मल्टीपल सर्टिफिकेट होंगे, मल्टीपल डिप्लोमा होंगे, तो मेरी वैल्यू बढ़ जाएगी, मेरी डिग्री की वैल्यू बढ़ जाएगी, मेरी वैल्यू बढ़ जाएगी। उसके लिए क्या करना है, थ्री इयर्स का आप कोई भी कोर्स सिलेक्ट करेंगे, डिग्री कोर्स सिलेक्ट करेंगे, उसके साथ उसमें एक एक सर्टिफिकेट एडअप करते हुए चले जाना है। जैसे जैसे समय मिले, एक सिक्स मंथ्स का, थ्री मंथ्स का, वन ईयर का सर्टिफिकेट उस पर्टिकुलर फील्ड से रिलेटेड सर्टिफिकेट को ऐड करते जाइए। उससे क्या होगा, आपकी वैल्यू बढ़ जाएगी सर। आपके पास लोगों को बोलने के लिए बहुत सारे सर्टिफिकेट हो जाएंगे, नॉलेज बढ़ जाएगा और आपका सिलेक्शन प्रोसेस फास्ट हो जाएगा। तो ये था आज का वेबिनार। अपने डाउट्स बना के रखिएगा, कुछ डाउट्स रहेंगे, नीचे मेरा नंबर दिया है Calibers Nova का, उस पर आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं अवेलेबल हूं। और आपको किस टॉपिक के ऊपर बात करना है इसमें भी आप मुझसे बात कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में उस टॉपिक के ऊपर जरूर बनाऊंगा। That's all for my side. I am Pankaj Agarwal, जल्दी मिलेंगे। Thank you so much, happy Diwali.